यहाँ आलू उगाना बस अली गारसी के लिए ही मुमकिन है। इसकी वजह है सदियों पुराना खेती का एक तरीका रामली, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है रेत के ऊपर। Tunisia के उत्तरी तट पर खारे पानी से घिरे इस रेतीले इलाके में खेती का ये खास तरीका है। सत्रहवीं सदी में अंदलूसिया से लौटने वाले अरब लोगों ने गार एल मेल शहर के पास एक खारे लगून के नज़दीक छोटे छोटे खेत बनाए थे। रिटायर्ड टीचर अली गारसी कहते हैं कि फ़सल की सिंचाई ज्वार भाटे पर निर्भर है।
الماء المالح يعني اللي مستواه يعلى في بين السبخه والبحيره وهو جاي من من المتوسط يضغط عبر اكل الطبقة فهمني معناتها الصلبة يضغط فهمني على الماء الحلو العلم اللي هو مخزون ونعرفوا اللي الماء الحلو دائما يعوم فوق الماء المالح وبالتالي فهمني معناتها يطلع المستوى جذور النبتة والنبته تشرب الماء تتغذى بالماء من الجذور نتاعها وما هيش تتغذى بالري السطحي لأنه ما عندناش حتى إمكانية نتاع ري سطحي لا عندنا ابار لا ما نقولوا إحنا سدود.
ज्वार के साथ भूमध्य सागर से खारा पानी आता है। एक बार ये तय स्तर पर आ जाए तो ये ताज़े पानी की पतली परत को ठोस रेतीली ज़मीन से नीचे धक्का देकर फसल की जड़ तक पहुंचाता है। हमें पता है कि ताज़ा पानी हल्का होता है, इसलिए ये हमेशा खारे पानी से ऊपर रहता है, इसलिए बस ताज़ा पानी ही फसल की जड़ तक पहुंचता है। पहाड़ियों पर होने वाली बारिश से ताज़ा पानी आता है, इसी तरह पौधों की सिंचाई होती है। हम ऊपर से उन्हें कभी नहीं सींचते और हम ऐसा कर भी नहीं पाएंगे क्योंकि हमारे पास यहाँ कुआं या जल भंडार नहीं है।
अली गारसी क्यारियाँ बना रहे हैं, वो आलू बोने को तैयार हैं। कोई भी खेत चार मीटर से ज़्यादा चौड़ा नहीं है। हवा और भूमि कटाव से बचाव के लिए ये लकड़ी की बाड़ लगाई गई है। सिंचाई के कुदरती सिस्टम के कारण किसान साल भर फ़सल उगा पाते हैं। अतिरिक्त पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती और इसके कई और फ़ायदे हैं। कीटनाशक की ज़रूरत नहीं पड़ती। खारी मिट्टी कुदरती तौर पर ही ज़्यादातर कीड़ों से बचाव करती है। किसान प्रति हेक्टेयर सालाना 20 टन तक आलू, बीन्स या प्याज उगा सकते हैं। अपने खास स्वाद के कारण यहाँ उगी सब्ज़ियाँ बहुत महंगी बिकती हैं, लेकिन सारा काम हाथ से करना पड़ता है, इसलिए कई लोग ये खेती छोड़ चुके हैं। जोहरा नाफेफ यहाँ अली गारसी से मिलने आई हैं। वो स्थानीय कृषि और मछली पालन संगठन की अध्यक्ष हैं। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन की ओर से रामली को वैश्विक अहमियत वाली कृषि धरोहर पद्धति के रूप में मान्यता दिलवाने के लिए दो साल तक मेहनत की।
بالحفاظ على القطاع يمكن المساهمة للفلاح هو كيفية تثمين منتوجه ويتباع في مساحات فضاءات الكبيرة كيما Géant ولا الواحد بعلامة سيبام هذه باش يولي المنتوج نتاعو ما يتباعش المنتوج نتاعو كيما الخضروات الأخرى.
मान्यता मिलना फसल की कीमत बढ़वाने की दिशा में अहम है। इससे किसान अपनी उगाई चीज़ें ज़्यादा कीमत पर बड़े सुपरमार्केटों में बेच सकेंगे, वैसे ही लेबल के साथ जैसा बाकी ऑर्गेनिक खाने पर होता है। किसानों को प्रोत्साहित करने का यही इकलौता तरीका है। आखिरकार ये ऑर्गेनिक खाना है और पारंपरिक खेती के मुकाबले इसे उगाना ज़्यादा महंगा पड़ता है।
التسعيره رخيص خاطر هاكم شفتوا تتكلف هذه وعندها خصوصيات أخرى كيما أي حاجة بيولوجية.
बात सिर्फ़ पैसों की नहीं है, बल्कि उस इकोसिस्टम को बचाने की भी ज़रूरत है जिस पर यह खेती निर्भर है।
Tunisia की जल आपूर्ति को ज़्यादा टिकाऊ तरीके से कैसे इस्तेमाल किया जाए, इस पर विमर्श के लिए किसान, इंजीनियर और वैज्ञानिक साथ आए हैं। अली गारसी को उम्मीद है कि इस इलाके के अनूठे इकोसिस्टम की हिफाजत में World Wide Fund for Nature जैसे संगठन मदद कर सकते हैं।
Il faut vraiment comprendre que tout aménagement non euh, réglementé, il affecte un écosystème.
लोगों को समझना होगा कि अनियंत्रित विकास हमारे आसपास के इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचाता है।
Cette sebkha, elle bénéficie de beaucoup d'entrées d'eau, que ce soit du niveau marin ou du niveau terrestre, mais ils sont toujours altérés et la principale cause, c'est les changements d'utilisation des sols.
इस इलाके को water इनलेट से लाभ मिलता है, समंदर और धरती दोनों से, लेकिन इन्हें हो रहा नुकसान बढ़ता जा रहा है।
C'est les gens qui sont en train de bâtir sur des zones qui ne sont pas faites pour la construction.
ख़ास तौर पर ज़मीन के इस्तेमाल में हुए बदलावों के चलते लोग ऐसी ज़मीन पर इमारत बना रहे हैं जो बिल्डिंग के लिए सही नहीं है।
Donc ça, c'est un très grand défi et auquel on est en train de voir les, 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 les possibles solutions avec les, les acteurs, notamment le, le gouvernement et l'État tunisien.
ये बड़ी चुनौती है और हम Tunisia की सरकार और बाकी सभी पक्षों के साथ मिलकर मुमकिन समाधान तलाश रहे हैं।
जलवायु परिवर्तन में हो रही तेजी के अलावा शहरी इलाकों का अनियंत्रित विस्तार और समुद्र तट के पास पर्यटन के बढ़ते ढांचे ने इस क्षेत्र पर बुरा असर डाला है। अब ज्वार के समय रामली के सारे खेतों तक पानी नहीं पहुँचता है।
كيف سكروا الطريق وقريب يخلطوا للمدخل نتاع ال port.
जब उन्होंने लगून के बीच से होते हुए सड़क बनाई तो साफ था कि समंदर से लगून में आने वाला पानी ब्लॉक हो जाएगा।
وقتها فاقت الفلاحة خاصة اللي كبار في العمر قالوا لهم مش معقول فهمني معناتها راهو تسكروا فهمني معناتها الطريق على دخول وخروج الماء.
जब हमने शिकायत की तो प्रशासन सड़क के नीचे नहर खोदने को राजी हो गया ताकि पानी का रास्ता साफ हो सके, लेकिन उसमें बहुत कम ही पानी आता है।
يعني المنظومة نتاع القطعايه bye bye فهمني معناتها نقولوا إحنا تسقط تماما.
इससे उस पूरे इकोसिस्टम को नुकसान पहुँचा है जिस पर हमारे खेत निर्भर हैं।
ऐसे निर्माण प्रोजेक्ट्स को रुकवाने के अलावा जोहरा नाफेफ ये भी चाहती हैं कि युवा भी खेती की इस पारंपरिक पद्धति को अपनाएँ।
إحنا قاعدين نعملوا نحاولوا قاعدين نوعية الفلاحة ما يفرطوش في أراضي نتاعهم نعملوا لهم دورات تكوينية كيفاش باش يحافظوا على الأراضي هذه.
हम किसानों को प्रोत्साहित कर रहे हैं कि वे अपने खेत ना बेचें। नई परिस्थितियों के साथ तालमेल बैठाने के लिए ट्रेनिंग दे रहे हैं। World Wide Fund for Nature और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के साथ मिलकर वर्कशॉप आयोजित कर रहे हैं।
مع الجمعيات مثلا WWF مع المنظمة WWF مع ال PNUD قاعدة تعاون فينا في في مشاريع كيفاش يكونوهم كيفاش يستغلوا في هذه ما يفرطوش فيها.
हम लोगों को सब्सिडी भी देते हैं ताकि उन्हें खेती के लिए प्रोत्साहित कर सकें।
अली गारसी के खेत में उगे आलुओं को देखकर सारी मेहनत सार्थक लगती है। वो चाहते हैं कि इलाके के 300 और किसान भी रामली परंपरा को जीवित रखने में मदद करें।